Hello, country profile video series में आपका स्वागत है। वीडियो में आपको बताऊंगा Export अपॉर्चुनिटी इन Hongkong. आप Export करना चाहते हैं तो Hongkong के अंदर बहुत ही अच्छी Export अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि Hongkong जो है इंडिया का फोर्थ लार्जेस्ट Export पार्टनर है। हम जितना Export करते हैं उसमें सबसे पहले यूएसए को करते हैं, फिर यूएई को करते हैं, फिर चाइना को करते हैं, फोर्थ है Hongkong. Hongkong इंडिया के लिए बहुत ही अच्छा Export डेस्टिनेशन है और मैंने पर्सनली Hongkong का दो बार विजिट भी किया हुआ है। Hongkong जो है एशिया में लोकेटेड है और Hongkong जो है एशिया में वन ऑफ the सबसे ज्यादा Export import करने वाला कंट्री है। इंडिया से Hongkong में Export की बात करें तो इंडिया से हम लोग 10.9 बिलियन यूएसडी का Export Hongkong को करते हैं और इंडिया से जितना Export होता है उसमें परसेंटेज की हम बात करें तो 3.53% जो है हम Hongkong को Export करते हैं। Hongkong एक छोटा सा कंट्री है, फिर भी वहां पे इतना सारा Export क्यों होता है, उसके बहुत सारे रीजन है। उसका पहला रीजन है पर कैपिटल इनकम। Hongkong के अंदर जो है पर कैपिटल इनकम बहुत ही अच्छी है, अराउंड 64,000 यूएसडी है, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो वहां पे जो है लोगों का परचेजिंग पावर बहुत अच्छा है, तो हम यहां से अच्छी क्वालिटी प्रोडक्ट Hongkong को Export कर सकते हैं। हम Hongkong के जीडीपी की बात करें तो वो भी बहुत बढ़िया है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में Hongkong जो है थर्ड रैंक पे आता है और Hongkong के अंदर जो है टैक्स वगैरह भी कम है, तो बहुत सारे लोग वहां पे ऑफिस खोलते हैं। Hongkong में बहुत सारे लोग दुनिया भर से इन्वेस्टमेंट करते हैं और Hongkong का जो पोर्ट है वो फ्री पोर्ट है, तो थर्ड कंट्री Export या ट्रांजिट के लिए बहुत सारे लोग यूज करते हैं। तो इंडिया से यहां से बहुत अच्छा Hongkong को Export होता है, इंडिया से Hongkong में भी Export होता है और थर्ड कंट्री के लिए जाता है तो यहां से Hongkong जाता है, Hongkong से कोई और कंट्री में भी जाता है। इंडिया से Hongkong में Export अपॉर्चुनिटी अच्छी है। हम पॉपुलेशन की बात करें तो 7.5 मिलियन जो है पॉपुलेशन Hongkong के अंदर है और Hongkong का जो करेंसी है वो है Hongkong डॉलर। Hongkong के एक डॉलर की जो कीमत है वो इंडियन रुपीज में बात करूं तो अराउंड 9 टू 10 के अगल बगल रहती है, जो मार्केट के हिसाब से अप डाउन होता है, बट वो जो है 9 टू 10 के बीच में रहता है। तो एक एच के डी डॉलर मतलब एक Hongkong डॉलर मतलब अराउंड 10 रुपीज ऑफ इंडिया आप गिन सकते हो। अब मैं Hongkong के अंदर पोर्ट की बात करूं, Hong Kong is the one of the best and most efficient international container port in the world. The port of Hong Kong is the one of the busiest port in the world in three categories like shipping movement, cargo handling and passenger movement के अंदर जो है Hongkong पोर्ट जो है दुनिया में नंबर 1 पे है। अब मैं बात करूं यहाँ पे export opportunity from India to Hong Kong, तो Hongkong के अंदर आप कौन सी कौन सी प्रोडक्ट Export कर सकते हो। सबसे अच्छा Hongkong के अंदर Export होता है वो लाइक प्रीशियस स्टोन है, डायमंड्स है, जेम्स एंड ज्वेलरी है, वो सबसे ज्यादा अच्छा Export होता है Hongkong के अंदर। नेक्स्ट है मीट अच्छा Export होता है Hongkong के अंदर। उसके बाद है इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जो है वो अच्छा Export होता है। उसके बाद है प्रोडक्ट्स ऑफ एनिमल ओरिजिन जो है अच्छा Export होता है। उसके बाद है फिश, अगर मरीन प्रोडक्ट आप Export करना चाहते हो तो बहुत ही अच्छा डेस्टिनेशन है Hongkong. आप Hongkong के अंदर फिश एंड मरीन प्रोडक्ट जो है अच्छा Export कर सकते हो। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स एंड उसके पार्ट्स जो है अच्छा Export होता है। उसके बाद है आर्टिकल ऑफ क्लोथिंग, यस बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो क्लोथ है वो Hongkong में Export होते हैं, तो आप भी क्लोथ आप Hongkong में Export कर सकते हो। उसके बाद है ऑर्गेनिक केमिकल्स, उसके बाद है optical and medical instrument. Yes, optical and medical instrument जो है अच्छा Export होता है, आप कर सकते हो। आयरन एंड स्टील Export होता है Hongkong के अंदर। मैं आपको प्रैक्टिकली बता दूं, मैंने Hongkong का विजिट भी किया हुआ है कि वहां पे क्या है, पॉपुलेशन ज्यादा है, एरिया कम है, तो वहां पे बड़े बड़े बिल्डिंग्स बनाए जाते हैं कि वहां पे ज्यादा से ज्यादा पॉपुलेशन को रखा जाए, तो वहां पे आयरन एंड स्टील का भी बहुत अच्छा डिमांड है। नेक्स्ट है फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट आप Export कर सकते हो। नेक्स्ट है plastic and article of the plastic, तो डिफरेंट डिफरेंट की प्लास्टिक की जो प्रोडक्ट है वो आप Hongkong में Export कर सकते हो। नेक्स्ट है लेदर की वहां पे बहुत ही अच्छी डिमांड है, तो आप लेदर Export कर सकते हो। उसके बाद आप कॉटन Export कर सकते हो। इंडिया के स्पाइसेस भी Hongkong के अंदर फेमस है, तो आप स्पाइसेस भी आप Export कर सकते हो। लाइक टर्मरिक हो गया, चिली हो गया, इंडियन ब्लैक पेपर हो गया, उसका बहुत ही अच्छा वहां पे डिमांड है, तो स्पाइसेस भी आप Export कर सकते हो। और एक बेस्ट प्रोडक्ट है जिसको आप Hongkong में Export कर सकते हो, वो है इंडियन ब्लैक टी। Hongkong के अंदर पूरा दिन लोग टी पीते रहते हैं, मतलब ब्रेकफास्ट में भी टी पीते हैं, लंच में भी टी पीते हैं और डिनर में भी जो है वो लोग ब्लैक टी पीते हैं। तो आप ब्लैक टी का Export करना चाहते हो तो Hongkong सबसे बेस्ट डेस्टिनेशन है। अब हम बात करें इंडिया और Hongkong के बिजनेस रिलेशन की, तो बहुत ही अच्छे रिलेशन है। और मैं आपको यहाँ पे कहावत याद दिला दूं, दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। मतलब हमारा जो दुश्मन है चाइना है और चाइना का जो दुश्मन है Hongkong है, मतलब Hongkong हमारा दोस्त होगा, क्योंकि चाइना और Hongkong की तो बनती नहीं है, मतलब अच्छे रिलेशन नहीं है। तो Hongkong को कोई भी प्रोडक्ट चाहिए तो अच्छा कंट्री कौन है, इंडिया। तो ये Hongkong का जो इंडिया के साथ अच्छा रिलेशन है और भी आगे अच्छा रिलेशन बना के रखेगा। तो आप प्लानिंग कर रहे हो कि सर मैं कौन सी कंट्री में Export करूं, तो आप Hongkong में Export कर सकते हो। और Hongkong जो है हमारा फोर्थ लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर तो है ही है। Hongkong जो है ग्लोबल डेस्टिनेशन है, वो री Export का हब है। तो बड़ी बड़ी कंपनियां जो है Hongkong में अपना ऑफिस खोल के रखती है, तो क्या होगा, वो री Export कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं। Hong Kong is a hub of exhibition and conferences. Yes, Hong Kong के अंदर बहुत सारे एग्जीबिशन एंड कॉन्फ्रेंसेज होते हैं, तो वहां पे दुनिया भर से लोग आते जो शॉपिंग करते, तो Hongkong के अंदर बहुत सारे शॉपिंग प्रोडक्ट की भी डिमांड रहती है। Hongkong जो है दुनिया को ग्लोबल बिजनेस करने में एक प्लेटफॉर्म देता है। वहां पे एग्जीबिशन एंड कॉन्फ्रेंसेस होती है तो लोगों को प्लेटफॉर्म मिलता है, लोग आते हैं एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करते हैं और अपना प्रोडक्ट दुनिया भर में सेल करते हैं, वहां पे लोगों को बायर मिलते हैं। और बहुत सारे एग्जीबिशन के अंदर इंडियन एक्सपोर्टर भी पार्टिसिपेट करते हैं और इंडियन गवर्नमेंट उससे ईपीसी Export प्रमोशन काउंसिल और ट्रेड एसोसिएशन के थ्रू उसको हेल्प भी करते हैं। इंडियन गवर्नमेंट जो है एग्जीबिशन में जाने के लिए सब्सिडीज भी देती है, ईपीसी के थ्रू या ट्रेड एसोसिएशन के थ्रू जो है पूरा सपोर्ट करती है। तो आप बोलोगे सर हमें Hongkong में Export तो करना है, अब हमारी प्रोडक्ट के लिए वहां पे बायर कैसे ढूंढना है? तो सबसे पहला बेस्ट वे है एग्जीबिशन। आप Hongkong के अंदर एग्जीबिशन में जा सकते हो, अपने बायर ढूंढ सकते हो। नेक्स्ट है आप Hong Kong general chamber of commerce को कांटेक्ट कर सकते हो, उसका डिटेल यहाँ पे दिया गया है। Hong Kong general chamber of commerce का कांटेक्ट कीजिए, वहां पे जो ट्रेडर्स है, वहां पे जो होलसेलर है, वहां पे जो बिजनेसमैन है, उसका लिस्ट आप Hong Kong chamber of commerce से निकाल सकते हो। नेक्स्ट है, आप Hongkong के अंदर इंडियन एम्बेसी का भी कांटेक्ट कर सकते हो, वो भी आपको बायर का लिस्ट दे सकती है। नेक्स्ट है, Hongkong का आप डायरेक्ट विजिट भी कर सकते हो और वहां जाके प्रैक्टिकली लाइव बायर भी आप ढूंढ सकते हो। Hongkong के अंदर Export की अच्छी अपॉर्चुनिटी, वहां पे क्वालिटी का भी इतना प्रॉब्लम नहीं आता है क्योंकि एशियन कंट्री है, तो इंडिया से Hongkong में बहुत ही इजीली Export होता है। और नेक्स्ट वीडियो आप कौन सी कंट्री पे चाहते हो उसका नाम आप यहाँ पे नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। Let's go global together. Thank you and जय हिंद।